कैसे आप सब आई होगे तो अभी मैं रेडी सेड़ी हो गई हूँ बिल्कुल पता नहीं क्या हो गया चेरे में तो मैंने कुछ भी क्रिम और नहीं लगाया था बिल्कुल अजिब सा वाइट वाइट सा दिखने लगा उसे पोज कि मैंने सिर्फ मॉस्ट्राइजर लगाया और लिबिस्टिक और मस्करा आइलाइनर आइलाइनर नो आइब्रो पैंसिल आइब्रो पैंसिल से सेट किया क्योंकि बहुत ज्यादा पारलर में गई थी ना बहुत ज्यादा थीन कर दी पैंसिल यूज करना पड़ा तो बस मैं कहां जा रही हूँ अभी साम के बजरे साथ मुस्कान सभी लोग जा रहे मौल रेडी हो गए है आयान भाई भी रेडी हो गए है ऐसे नहीं क्याप लगा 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 लीजिए मेरा बच्चा इतना ज्यादा यह मतलब यहां पर बदमाश होता जा रहा है हाँ बेटा अच्छी लग रहे है बहुत ज्यादा डेहंडल हो मेरा बच्ची का जो पढ़ाई इना पूरी चौपट हो चुका है और मुझे सब जाके सुरू से करना पड़ेगा और जाना पड़ेगा बस जन्वरी कटे और मैं यहां से निकलू तो चलो भाई अभी ज्यादा बाते ना करते अभी चलते हैं हम तो बस अभी हम लोग निकल गए हैं और गली खतम मार्गेट पहुंच गई तो मतलब बिल्कुल सामने में रहती हूं और अगर पहले चाहां रहती थी वहां से अगर आना होता तो मतलब सोचना पड़ता कि दो ऊपर जाना पड़ेगा ना तो बस हम लोग आगे हैं अभी उपर चलते हैं वाव मतलब ठंडे में पहली बार निक आई हूं मॉल और ठंडे जाड़े का चीज इतना अच्छा अच्छा वाव कितना अच्छा गोड़ी है लाड़ी की में उप्राइवी है कोलर कितना प्यार है यार हम लोग भी पैनेगे तो पूरा नहीं लगेगा अच्छा लगा है और पूरा माल बरावा है चलो भाई हमको जो काम करना वो काम से अपने भटकेंगे नहीं अकसर ऐसा होता ना आती कुछ करने कर कुछ और जाती उपर से कुछी थीगा चलो पहने चलते हम ज हुआ है हुआ है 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 तो अब दोनों बच्चे के लिए आपक ले ली आपना प्रूचा और यह मैंने दोनों बच्चे के लिए सेम चीजें ले ली है कि अब यहार यहां पर क्या हो गया अभी जो गेट पर रहते हैं चेक करने वाले वह सामान लेकर आ मतलब कि इधाना है मुझे बिल मैं आपनों करता है कि मिदे दिखाना मुझे सेमां तो इसा rolling है तो घर आ गई हूं अभी हम लोग जा रहे हैं अमी जानते क्या हुआ जब समान लेकर निकल रही थी तो वहां पर मतलब वह गाड खड़ा रहता है नहीं कितने इच्छ लग रहे हैं क्या बोल रहा कि सिलिप दिखा तो हम तो आगे निकल गए गुड़िया के पास समान दिखा रही है तो फिर हमने दिखाया तब वह जाके चोड़ा तो चलो भाई बहुत ज्यादा फोन आ रहा है चलो चलते हैं चलो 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 यह लोग रुख गई थी यह लोग दूद ले रह नहीं में जल्दी चलेए ठीक हम जा रहे हैं चलो बैए और यहां पे मैंने केक खाया केक कर चुका था तो बड़े सद्डे से आगए और खा ना का के बस चली ऑई रही यह यह भी यह इतना साथ हर होने लगी कि लोग लेके पहुच गई वहीं पे तो फिर यह वहां जाके एक काम की जो के हमेसा करती है पॉटी तो वैसी ब्लैंकेट मेला पेट के लिके चली आई मैं अभी क्लीन कर दिया सर में बहुत ज्यादा दर्द और आप मैं जारी उचाहे पीने और आज है जुमा और आप सब को जुमा मुपा रहे को आप सब में नहायाद होगा पर हम नहीं आप सकते क्योंकि मुझे साम हो गया बेवी को सब आप सब आप कर दो पहले हूं तो पहले में पोज रहे थे भई पानी पानी हो रखा इसलिए बेवी को ठंड लग जाएगी मुझसे तो इसलिए नहीं नहाने दिया गया टाइम आउट हो गया था तुर आप छाय पीने का मन कर रहा दूद मिलता है क्या पताऊ मतलब चाय पीने का मन हो तो मठिया का सोजा वह यह वेतार है दूध बहुत दूर मिलता है यहां पे कोई भी आस पास दूपान नहीं रखते हैं पताँ एंग्चाहिं क्यों है तो अभी यह रहा है और कर यह र तो मी नहीं सुहरी भी चाय बनाते हैं फिर अम्मी को जगाएंगे और मुझे का मन कर रहा है मीठा समोसा तो मुस्कान का वेट कर रहे हैं वी तो मद मुझे गाएंगे नियुक्त चाय बाहर जाएंगे दूद्ध जो है किया अभी हम चलते हैं दूद्ध है पेका मी स्वेटर फेका है अमी देखो कैसे बैठी है अपनी नतनी को खिला रहे हैं चाय पीना है अमी यह दोखो पतंग यह हैबिट बन गई है इनकी पता नहीं पतंग खिशते खिशते इतना जादा मतलब चलो बेटा स का दूद्ध बचावा था तो किसी ने चाय बना लिए और चाय पती अभी मैं चली तो चाय पती खदम तो लगता कि आज मेरे नसीब में चाय आई नहीं अभी जो है की चाय डेडी हो गया कप ना होने के कारण मुझे इस ग्लास में जो है कि चाय निकालना पड़ा तो चलो सब्सक्राइब को चाय देते हैं क्योंकि चाय में बहुत लोचा हुआ पहले तो चपती खतम फिर उसके बाद बहुत देरे बाद आया यह वाह दादी इतना फास्ट की जादी का चाय भी खतम और मेरी चाय भी धुवाई निकल रही है और अम्मी पता है क्या करें इतना ठं है बार जाने के लिए इंतिजार करें मिठा समुसा खाने का मन कर रहा है चला जाए क्योंकि वहां पर समुसा है यह समुसा की सब्सक्राइब को चलो ठीक है और बस अब जो है कि हम लोग जा रहे हैं और मैं सोची कि जारी मार्केट तो सबजी भी लेते आओंगी पर भाई चले गाए सब्सक्राइब लाने तो अभी हम लोग चलते और बेबी को छोड़ के जारी कि ठंड बहुत है ना बेबी को बार लेगे लगे हम जानी सब्सक्राइब देखो बीटू बाबू मेरी मा बोल दो तो सब को सुना दो तो मा बोले हम पर आपी समुसा ले रही है पास जादे पर देखों तो हमारे साथ गेम करती यह थाना मोड बोली कि उधर गोलगपा नहीं खाएंगे उधर खातम हो चुका था इधार आई तो गोलगपा वाला है लेकर क्यों नहीं था वहाँ पे आपकर कहरी है तो मुझे यहां नहीं खाना गाड़ी आरा साइड हो वाँ इतनी बड़ी गाड़ी इसे नहीं मेरको अच्छा ही नहीं लगता मां का मां का और तुम अब बोल रहे कि नहीं चलो तो क्यों लेकर आई मुस्का रिता दो हम तो इसी आज़ा में आदी कि तुम यहां पे मतलब गोलगपा खाऊ जो भी की गलत की हो बहुत दूर अधर भी महाँ पे भी गोलगपा खातम अब देखो कि यहां पर मिलता या नहीं तो हमको नहीं लगता है कि यहां खाऊगी हमें लेना है मॉमोज आ के पूछ रेंचे कैसे समुसा तीह करें मॉमोज समुसा नहीं है मॉमोज ऐसे ही याद दिला दियो 10 कदो और इस्टिम इस में दोस्तूस के करें जाया कि आपाय मिल गया सब्सकांब और जहां था वहां कि मतलब सफाई आपाइसा इसलिए मुसकान नहीं खाती जहां खाती थी वह किसी समान और माशाळलास इदर सारी सब्सक्राइब मेठा समोसा इतना जादा खाने का दिल था कि मैं मार्कर चली गए इसके लिए बहुत जादा अच्छा लगता है और घर में भी हम लोग वाइल करके एक खा सकते हैं लेकिन जो हो मसाले बना के देते हैं न गुडिया यह बहुत जादा टेस्टी होता है कैसा लगा अम्मी मीठा समोसा अम्मी को भी बहुत पसंद है और जब से हम भी खाएं न हमें भी बहुत अच्छा लगने लगा है ठीक और ये दिखो, कैसा लगा, हां, खली-वाली, खली-वाली, और ये ये मसाला है, ऐसे हम लोग चाट के खाते है, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है, कैसा लग रा मसाला, मार्केट से ये वाला, हम निंकी ले कराएं, और चाय के साथ यह बहुत जाधा उच्छा लगता है कि ये पोहा पोहा चूड़ा हम लोग चूड़ा बोलते बागी लोग फूहा बोलते आता है ठंड के महसं में यह पोहा फ्राई करके मतलब चूड़ा फ्राई करके इस इसमें और यह प्रहित है तो तो टाइम नहीं हुआ बेटा आपका सोने का अरे बाप कैसे की अमी भाग के चली आई और यहां पर मैं रीदू के लेकर आई कि उसे सोला दियू पर यह मैडम का देखो एक मिनट का नींद ली है और फॉरण सुजू की है और जग गई है मतलब नींद कहा है बेटी आपका आपका नींद कहा चला गया है हां और यहां पर बन रहा है गर्मा गरम प्राठे अलुके और बनाने वाली भाई यह रही मैडम और साथ में है हरी चटनी तो मैं जली रात का खाना खाने आई होब आप सबको ब्लॉग पसंद आएगा तो प् ते लिगाई भाई